Hello everyone, uh, this is Aashish Jain. This is a continuation video on process costing. देखिए आज जो हम इसमें एक वीडियो लेक्चर में हम एक नया टॉपिक करने जा रहे हैं that is called work in progress और इसको हम दूसरा नाम से भी इसको जानते हैं that is called equivalent production. देखिए ये टॉपिक काफ़ी डिफ़िकल्ट है एंड थोड़ा ट्रिकी है तो उसको बहुत ध्यान से समझना। एंड अगर कोई पार्ट डिफिकल्ट है that means that is very important from the examination point of view as well. So आपका पूरा पहले बेसिक मैं अच्छे से समझाऊँगा क्या कि इसमें हमें क्या प्रॉब्लम अराइज होती है, इतना डिफिकल्ट क्यों है। प्लस पहले आपको बेसिक मीनिंग पता होना चाहिए, what is the basic meaning of equivalent production. देखिए मान लीजिए जैसे अगर आपने ओवरऑल जो है एक फैक्ट्री में twenty thousand unit, twenty thousand rupees जो है स्पेंड किए, किसके लिए स्पेंड किए आपने? टू थाउजेंड यूनिट्स को बनाने के लिए, विच मीन्स आपके ओवरऑल अगर मैं आपसे ख-, खर्चा पूछूँ कि पर यूनिट आपको कॉस्ट कितना पड़ा, तो आप बोलोगे सर टेन पर यूनिट जो है वो खर्चा आया एग्जैक्टली। बट अगर मैं बोलूँ कि ये तो आपका जो, जो अपनी ट्वेंटी थाउ-, टू, टू थाउजेंड यूनिट्स जो बनाई है वो बेसिकली आपकी हंड्रेड परसेंट कंप्लीट है, तभी आपने जो है इसकी टेन पर यूनिट की आपकी कॉस्ट पर यूनिट आई है। बट अगर मैं ये बोलूँ कि ये अमाउंट आपका, अगर मैं बोलूँ कि इसकी आप पार्शली, दैट मीन्स अगर मैं बोलूँ कि अगर ये अगर एट्टी परसेंट कंप्लीट होता तो कॉस्ट पर यूनिट कितनी आती, कॉस्ट पर यूनिट कितनी आती, दैट इज एट पर यूनिट। ऐसे ही अगर फिफ्टी परसेंट होता तो कितनी आपका कॉस्ट आती, that is five per unit. That means अगर पार्शियली अगर, अगर आपको पता है हंड्रेड परसेंट होने में कितना खर्चा पत-, होता है, दैट मीन्स आपको पता है हंड्रेड परसेंट में आपको टेन पर यूनिट आपको कॉस्ट पड़ती ही पड़ती है। आप उसी के इक्विवेलेंट अगर आपको पता चलता है कि पार्शियली कितना है तो उसके निकालोगे एट्टी परसेंट तो एट पर, अ, एट पर यूनिट, फिफ्टी परसेंट है तो फाइव पर यूनिट, थर्टी परसेंट है तो थ्री पर यूनिट। अब प्रॉब्लम कहाँ अराइज होती है कि अगर मान लीजिए जैसे अगर देखा जाए इक्विवेलेंट प्रोडक्शन का हम मतलब हम पढ़ क्यों ना टॉपिक ये, मैं आपको सिंपल वर्ड में सुनाता हूँ। जैसे देखिए आप टाइमलाइन के थ्रू पढ़ाता हूँ आपको मैं। देखिए जैसे देखिए ये ओपनिंग स्टॉक, दैट मीन्स आपने ओपनिंग यानी कि प्रीवियस ईयर का क्लोजिंग जो है इस ईयर का आपका क्लोजिंग ओपनिंग बन गया। अब इन बिटवीन आपने कुछ यूनिट्स जो इंट्रोड्यूस किए, अब एट दी एंड आपके जो है कुछ क्लोजिंग स्टॉक हुआ, ठीक है। दैट मीन्स कुछ पार्ट जो है आपका क्या बन गया था, फिनिश गुड्स बन गया था।
वो आपका रॉ मटेरियल बनकर तैयार हो गया था, ठीक है। अब, अब तक हम क्या कर रहे थे कि हम क्या कर रहे थे कि ओपनिंग स्टॉक कब ले रहे थे, that is at the very beginning of the year, suppose first of April 2020, and closing हम स्टॉक कब ले रहे थे, that is thirty first of March 2021, ऐसे ही ले रहे थे। That means होता क्या है, that means at the end of this year, at the end of, और you can say at the end of financial year, हम देखते कितने गुड्स हमारे बनकर तैयार हो गए, यही हम दिखा देते हैं। बट अभी तक हमने इसके बारे में कुछ डिस्कस नहीं किया था। इसकी भी तो कोई कॉस्ट होगी क्या, ये जो क्लोजिंग स्टॉक है क्या ये बनके तैयार हो गया, क्या अब बनके तैयार हो गया तो कितना इस पर खर्चा हो चुका है, कितना अब तक नहीं हुआ, वो भी देखना पड़ेगा, ठीक है। तो अब तक क्या होता है, जैसे मान लीजिए अगर जैसे देखिए कोई भी अगर रॉ मटेरियल अगर, अ, रॉ मटेरियल फिनिश गुड्स में कन्वर्ट हो रहा है, मान लीजिए कन्वर्ट होने में इसको 5 डेज लग रहे हैं, ठीक है, तो पूरे साल में जितने भी होंगे आप पता लगा सकते हो कितने नंबर यूनिट जो रॉ मटेरियल जो फिनिश गुड्स में कन्वर्ट हो रहे हैं, ठीक है। सो that means अगर मान लीजिए अगर आपने यूनिट जो इंट्रोड्यूस करी, मान लीजिए आपने की, अ, twenty ninth of March 2021, अब इस रॉ मटेरियल को कन्वर्ट होने में 5 डेज लगेंगे, that means 30, 31, 1, 2, 3, that means third of April 2021 को जो है कंप्लीट होगा। बट जो अकाउंटेंट ऑफिसर आएगा वो कब आएगा, वो आएगा at the end of accounting year, that means thirty first of March 2021। अब कुछ रॉ मटेरियल जो अभी भी जो है वो क्या हो गया, वो वर्क इन प्रोग्रेस में है, मीन्स वो अभी भी फैक्ट्री में, यानी कि कह सकते हो कि प्लांट एंड मशीनरी में अभी वो रखा हुआ है, अभी वो कन्वर्ट ही नहीं हुआ। बट इस वर्किंग प्रोग्रेस में कुछ तो खर्चा हो गया होगा भाई, कुछ तो मटेरियल में लग गया होगा, कुछ लेबर की कॉस्ट भी लगी होगी, कुछ ओवरहेड की भी लगी होगी। अगर मैं मान के चलूँ, मान लीजिए मटेरियल में सपोज 100% जो खर्चा हो चुका है, बट लेबर में अब तक 50% ही काम हुआ है, ओवरहेड अब तक किसी 30% हुए हैं, तो पता कैसे चलेगा कि इसका एग्जिट, इसकी कॉस्ट है कितनी। सो यहाँ पर प्रॉब्लम अराइज यहाँ पर होती है कि हम जो है अगर क्लोजिंग स्टॉक में कुछ वर्किंग प्रोग्रेस हो, ठीक है, और उस पर जो अलग-अलग पार्ट में, यानी कि मटेरियल में 100% हो गया लेकिन लेबर में 50% और ओवरहेड में 30%, तो उसकी कॉस्ट पर यूनिट निकालना बड़ा डिफिकल्ट होता है। जैसे देखिए आपने इस एग्जाम्पल में था, आपने बड़े ईजी निकाले कि सर इसकी कॉस्ट पर यूनिट तो इतनी आएगी, बट इस केस में कैसे निकालोगे, ये बड़े डिफिकल्ट पार्ट होते हैं। तो इसके लिए सिंप्लीफाई फॉर्म में मैं अगर छोटा सा एग्जाम्पल दूँ, जैसा मान लीजिए अगर मैं आपसे बोलूँ कि अगर ten thousand units, 10,000 units हैं ये आपकी जो है अभी वर्क इन प्रोग्रेस में है, वर्क इन प्रोग्रेस में, और मैं आपको बोल रहा हूँ ये जो है इस पर अब तक आपका जो है 40% काम हो चुका है, 40% कंप्लीटेड है, है तो वर्क इन प्रोग्रेस में, लेकिन 40% काम इस पर हो चुका है, दैट मीन 60 रिमेनिंग है। अब अगर आपको इसकी इक्विवेलेंट प्रोडक्शन अगर जाननी है तो कैसे करना है आपको, जस्ट आपको सिंपलीफाई में बता रहा हूँ, इसको आप डायरेक्टली आप इससे मल्टीप्लाई करो, that is 10,000 multiply by 40% which comes to 4,000 units. Now the question arise here, sir, what represent this value? क्या शो करता है ये, क्या इंडिकेट करता है ये? ये इंडिकेट करता है, जैसे देखिए ये 10,000 यूनिट्स जो है ये इनकम्प्लीट है, वर्क इन प्रोग्रेस में अभी भी, बट इस पे जो है 40% काम हो चुका है, ठीक है। तो that means अगर आप इतनी यूनिट्स अगर आप यूज़ करोगे तो आपको कितनी यूनिट्स मिलेगी, दैट इज 4000 यूनिट्स मिलेगी आपको, तो 4000 यूनिट्स मिलेगी। तो ये आपको क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, दैट इज 100% जो है ये काम हो चुका है इसमें, ठीक है। अब आप इजीली इस पे कॉस्ट पर यूनिट निकाल सकते हो। बस इसी को सिंप्लीफाइड करके हम जो इस पूरे प्रोसेस को बोलते हैं हम इक्विवेलेंट प्रोडक्शन। तो देखिए इन शॉर्ट हमने अब तक क्या जाना कि इक्विवेलेंट यूनिट्स क्या होते हैं। देखिए equivalent units basically means that which represent the incomplete work and which are used to apportion cost between work in progress and completed output. That means ये, अ, इक्विवेलेंट यूनिट्स जो होते हैं आपकी, जैसे देखिए ये क्या है आपकी इक्विवेलेंट यूनिट है, बट ये क्या है इनकम्प्लीट है। अब इसकी कॉस्ट को हमें निकालने के लिए हमें क्या कहते हैं अपोर्शन करना पड़ता है between the work in progress and the completed output, ठीक है। तो इसका देखिए स्टेप बाय स्टेप हमें देखिए बहुत ध्यान से पड़ेगा, इसका प्रोसेस काफ़ी बड़ा होता है। देखिए अल्टीमेटली तो हमें वही प्रोसेस अकाउंट ही बनाना है, बट द थिंग इज कि इसको हम डायरेक्ट के थ्रू निकाल सकते हैं, काफ़ी सारे हमें स्टेप फॉलो करना पड़ेंगे तब हम at the end process account बनाएंगे। तो देखिए कैसे करना है ये तो मैं आपको सिर्फ एक जब क्वेश्चन करेंगे उसके थ्रू ही समझा सकता हूँ। तो पहले क्वेश्चन से पढ़ते हैं, उसके बाद क्वेश्चन ट्राई करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर 8 देखिए यहाँ से, from the following details prepare statement of equivalent production, statement of cost, find the value of output transferred, closing work in progress. देखिए यहाँ तो मेंशन कर दिया कि आपको ये सब प्रिपेयर करना है, but the thing is examiner आपको बोलेगा नहीं, एग्जामिनर आपको सिर्फ क्वेश्चन देगा, now you to identify, identify which statement you need to prepare.
तो दैट मीन्स जब भी केस अगर आपका आएगा that is related to work in progress, that means you need to prepare all this statements, that's it. तो चलिए क्वेश्चन पढ़ते हैं। फर्स्ट लिखा है ओपनिंग वर्क इन प्रोग्रेस। देखिए क्या वर्ड लिखा है यहाँ पर, opening work in progress. Opening means का मतलब क्या हुआ, दैट मीन्स लास्ट ईयर का क्लोजिंग, लो तो लास्ट ईयर क्लोजिंग इस ईयर का ओपनिंग बन गया और वो क्या है अभी भी स्टिल जो है वो वर्क इन प्रोग्रेस में है। कितने यूनिट्स है, that is 2000 units at rupees two, at rupees twelve thousand. Next आपको ये बता रहा है कि 2000 यूनिट्स जो बन चुकी हैं अब तक, उसमें अब तक कितना कितना जो है काम हो चुका है। वो बोल रहा है कि मटेरियल में तो इतना काम हो चुका है, यस, वो बोल रहा है कि मटेरियल जो 100% काम हो चुका है, जिस पे खर्चा कितना that is 7500। लेबर में अब तक सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ 60% वर्क काम कंप्लीट हुआ है, जिस पे ओवर खर्चा हुआ that is rupees three thousand. Overhead पे 60% काम कंप्लीट हुआ है एंड खर्चा कितना हुआ 1500। तो देखिए अगर टोटल करोगे इन सबका तो आपको क्या मिलेगा, 12,000 ही आ जाएगा। यूनिट्स इंट्रोड्यूस हुई है into this process that is 8000 units. Next बोल रहे नेक्स्ट में there are 2000 units in work in progress and stage of completion is estimated to be. That means 2000 units जो हैं वो अभी भी प्रोग्रेस में हैं, ठीक है। तो बोल रहे हैं कि at the means completion stage पे अभी भी, तो बोल रहे हैं कि मटेरियल पे कितना हो गया 2000, यानी कि ये इस 2000 यूनिट्स की बात कर रहे हैं, ठीक है। लेबर में कितना हो गया 50%, ओवरहेड में 50% काम हो चुका है। आगे लिखा है 8000 units were transfer to next process, the process cost for the period incurred कितना कितना हो गया, मटेरियल पे 1 लाख, लेबर पे 78,000, ओवरहेड पे 39,000, ठीक है। सो देखिए काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन होता है, तो इसको मैं इस वीडियो लेक्चर में एक ही क्वेश्चन कराऊंगा एंड इसको मैं थोड़ा जो है अपनी जो स्पीड रखूँगा मैं बहुत देर रखूँगा ताकि आपको एक एक स्टेप आपको अच्छे से समझ आ जाए, ठीक है। तो पहले क्या करना है हमें, first step is to prepare the cost of equivalent production. Equivalent production क्यों निकालना है, जैसे देखिए मैंने आपको बोला जैसे हमने क्या करा 10,000 यूनिट्स को हमने 40 से बढ़ाया, ये आपकी एक इक्विवेलेंट प्रोडक्शन आपकी आ गई। तो अब हमें यहाँ पे देखना पड़ेगा इसकी इस क्वेश्चन में आपके अकॉर्डिंग इक्विवेलेंट प्रोडक्शन कितनी आई है, ठीक है। तो वो हमें बहुत ध्यान से देखना पड़ेगा, कैसे निकालना है वो ध्यान से देखिए। तो first step is that is to prepare the calculation of equivalent production in unit. कैसे करना है देखिए, पहले कॉलम दिखा है इनपुट, तो इस साल देखिए कितना इनपुट हो, देखिए 2000 यूनिट्स जो हैं वो कौन सी थी, that is opening work in progress and 8000 units were introduced. अभी हमने क्वेश्चन में पढ़ा, तो क्या लिखेंगे, यूनिट्स इंट्रोड्यूस्ड कितनी हुई थी, 8000 हो गई थी, ठीक है। अब एक बार क्वेश्चन फिर से पढ़ते हैं, देखिए क्या लिखा लैंग्वेज, यहाँ लिखा जी स्टेटमेंट लिखा there are 2000 units in progress in process and the stage of completion is estimated to be. That means ये आपको 2000 आपको क्लोजिंग स्टॉक गिवन है। क्या गिवन आपको, ये क्लोजिंग स्टॉक गिवन है। तो अगर आप मैं ध्यान से बोलूँ कि 2000 यूनिट से देखिए ओपनिंग है ही, टोटल इनपुट कितना हुआ था 10,000 का, टोटल इनपुट तो 10,000 का हुआ, ठीक है। अब इसमें से 2000 यूनिट्स तो आपकी क्लोजिंग स्टॉक आ गई, क्लोजिंग वर्क इन प्रोग्रेस, बाकी रिमेनिंग आपकी यूनिट्स इंट्रोड्यूस्ड होगी एंड इसमें आप लिख सकते हो एंड कंप्लीटेड, ये कंप्लीटेड भी हो चुके हैं, ठीक है। बस अब हमें इनकी यूनिट्स हमें दिख रही है कि कितने कितने, यानी कि मटेरियल, लेबर, ओवरहेड में यूनिट्स के हिसाब से कितनी कितनी यूनिट्स प्रोड्यूस हुई है। तो देखिए इसका सिंपल फॉर्म के लिए मैंने आपको बेसिक पॉइंट पहले से लिखे हुए हैं, ये आपको हमेशा याद रखना है। That means अगर ओपनिंग स्टॉक गिवन हो तो परसेंटेज कौन सी लेनी है, that is the remaining percentage. मतलब सर ऐसे लिखा हुआ है कि ओपनिंग स्टॉक में जो है 60% काम हो चुका है, तो बाकी रिमेनिंग कितना बचा 40%, तो 40% आपको परसेंटेज लेनी है। क्लोजिंग स्टॉक में जितना गिवन होगा उतना ही लेना है, 60% हो तो 60%, 30% हो 30%, 20% हो तो 20%। Next one is completed, complete होगा तो 100%, so always take 100%, that's it. Normal loss हुआ तो इग्नोर करना है। नॉर्मल लॉस में चाहे गिवन हो या ना गिवन हो, आपको हमेशा इग्नोर ही करना है। एबनॉर्मल लॉस में क्या है, अगर क्वेश्चन में लिखा है तो उतना ही लेना है, नहीं लिखा तो 100% लेना है, ठीक है। तो ये बेसिक पॉइंट्स है that you need to remember. I repeat, opening stock, remaining, closing stock as per given in question, completed 100%, normal loss ignore, abnormal loss given in question. तो देखिए पहले क्या कर रहे हैं, ओपनिंग स्टॉक। ओपनिंग स्टॉक में क्या लेते हैं हम, रिमेनिंग परसेंटेज। तो देखिए क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है, ये आपकी 2000 यूनिट्स का आपको फर्स्ट टेबल गिवन है आपको 2000 यूनिट्स के हिसाब से, यानी कि कितनी यूनिट्स आपकी ओपनिंग स्टॉक है। तो मटेरियल में 100% काम हो चुका था, हमें क्या लेना है, रिमेनिंग। देखिए यहाँ पर मटेरियल में लिखा हुआ है 100% कंप्लीट लिखा हुआ है ना, तो हमें तो ये लेना है रिमेनिंग। तो रिमेनिंग कितना बचा, that is nil, तो यहाँ पे लिखेंगे निल, दैट्स इट।
ठीक है। अब इसी में हम देखेंगे हम लेबर में कितना हुआ, यहाँ देखिए लेबर में कितना हुआ सिक्सटी परसेंट, रिमेनिंग कितने परसेंटेज हुई, रिमेनिंग कितने परसेंटेज हुई, दैट फोर्टी परसेंट। अब हम फोर्टी परसेंट निकालेंगे कितने का, टू थाउजेंड यूनिट्स का, कितना आ जाएगा एट हंड्रेड। अब ऐसे ही सेम देखिए ओवर कितना सिक्सटी परसेंट, तो रेवेन्यू कितना परसेंट है, that is forty percent. Forty percent of what, forty percent of two thousand again, that is eight hundred. Now come to units introduce and completed, कितने यूनिट्स है, hundred, six, six percent, sorry six thousand है, और कंप्लीटेड में क्या लेते हैं हम, always take hundred percent. So hundred percent, hundred percent, hundred percent, hundred percent of six thousand, six thousand, six thousand. ये तो इजी है। क्लोजिंग स्टॉक में क्या लेते हैं, देखिए यहाँ पर आपको पता है जितना क्वेश्चन में गिवन हो लिखा है, देखिए क्लोजिंग स्टॉक में as per given in question. तो देखिए यहाँ पर क्लोजिंग स्टॉक में कितना गिवन है, क्लोजिंग स्टॉक की टेबल देखिए ये आपकी ये वाली, ठीक है, सेकंड वाली। मटेरियल पे हंड्रेड परसेंट है, लेबर में फिफ्टी परसेंट एंड ओवरहेड में फिफ्टी परसेंट, तो उतना ही लेंगे। मटेरियल में कितना है देखिए हंड्रेड परसेंट, लेबर में फिफ्टी परसेंट, ओवरहेड में फिफ्टी परसेंट, तो hundred percent of two thousand, two thousand, fifty percent of two thousand, one thousand, fifty percent of two thousand, one thousand. Now just make a total eight thousand, seven thousand eight hundred, seven thousand eight hundred. ये क्या निकाला आपने, दैट इज इक्विवेलेंट यूनिट्स, ठीक है, ये आपने क्या निकाला, दैट इज इक्विवेलेंट यूनिट्स। तो ये था आपका first step, that is how to calculate unit production, equivalent production. अब हम निकाल लेंगे cost per unit. Cost per unit कैसे निकालना है, देखिए सिंपल है। पहले देखो यहाँ पे लिखो कॉस्ट इनकर्ड कितना कितना हुआ in the material, labour and overhead. देखिए लास्ट स्टेप में आपको गिवन है मटेरियल पे कितना खर्चा हुआ एक लाख, लेबर पे सेवेंटी एट थाउजेंड, ओवरहेड पे थर्टी नाइन थाउजेंड, तो वही लिख देंगे one lakh seventy eight thousand and thirty nine thousand. अब क्या करना है आपको, यहाँ लिखना है इक्विवेलेंट प्रोडक्शन, यूनिट्स वो कहाँ है, वो आपने अभी जो निकाली है 8000 in material, 7800 in labour and 7800 in overhead. तो वही लिख देंगे यहाँ पर 8000, 7800, 7800। हमें निकालना है क्या बेसिकली, हमें निकालना है cost per unit, cost per unit. तो डिवाइड कर देंगे तो ये कितना जाएगा आपका 12.5, 10 एंड this will be 5। तो ये आपकी आ गई कॉस्ट पर यूनिट। ठीक है, अब देखिए मैंने आपको इक्विवेलेंट यूनिट्स का मतलब क्या समझा, क्या समझा था, that equivalent units are that which represent the incomplete work which are to be apportioned between the work in progress and the complete work और कंप्लीटेड आउटपुट। तो अब हमें इसको क्या करना है, अपॉर्शनमेंट भी करना है। So next step is that is how to calculate the apportionment of cost. तो देखिए कॉस्ट पर यूनिट तो आ गई, लेकिन अब जैसे ओपनिंग स्टॉक में कितना हुआ, ठीक है, मतलब अलग अलग स्टेज पे कितना कितना हुआ दिखेंगे हम। तो देखिए कैसे निकालेंगे इसको हम, यहाँ लिखेंगे opening work in progress material labour overhead. ऐसे ही हम करेंगे कंप्लीटेड का material labour overheads. Then closing stock, closing work in progress, sorry, material labour overheads. कैसे करना है देखिए इसको आपको, देखिए ओपनिंग डब्ल्यू आई में कितने यूनिट्स आपको अपॉर्शन कर रही हैं, ये जो आपने फर्स्ट स्टेप लिखा देखिए ओपनिंग में कितना लिखा देखिए, मटेरियल में कितना देखो नील है, मटेरियल में नील है तो यहाँ पे लिखेंगे नील। लेबर में देखिए कितनी यूनिट्स थी 800 एंड ओवरहेड में कितनी थी 800, तो वही लिखेंगे। ठीक है, कंप्लीट में देखिए कितनी थी 6000 ईच, तो वही लिखेंगे। क्लोजिंग्स में कितना कितना था two thousand, one thousand, one thousand.
बस अब कॉस्ट पर यूनिट आपने निकाल ली थी, सबके रेट कितना है कितना है, इसका तो नील ही हो जाएगा। इसका कितना था five, sorry ten and five, twelve point five, ten and five, twelve point five, ten and five. बस सबको मल्टीप्लाई कर दो, ये तो nil, eight thousand and four thousand, ये टोटल होगा आपका that is twelve thousand. Then इसका रहेगा आपका seventy five thousand, sixty thousand, thirty thousand. Now the total will be one lakh sixty five thousand. Now closing stock twenty five thousand, ten thousand, five thousand. Now the total will be forty thousand. So ये था आपका step number three. Now step one, step four, that is how to calculate the cost of output. कितनी आपकी जो यूनिट, एक तरह से आप कितनी जो यूनिट आप ट्रांसफ़र कर रहे हो या कितनी यूनिट ट्रांसफ़र कर रहे हो एट थाउजेंड, तो उसकी कॉस्ट कितनी है <clears throat> तो अब निकालना पड़ेगा। देखिए कैसे निकालेंगे, ये क्या कर रहे हो आप transfer, that is opening work in progress भी कर रहे हो, कितने यूनिट पे, टू थाउजेंड यूनिट्स पे, तो इस पे ओवर आपका तक खर्चा कितना हुआ। देखिए क्वेश्चन में कितना लिखा था, ट्वेल्व थाउजेंड, क्वेश्चन में ट्वेल्व थाउजेंड लिखा था, तो वो तो हुआ ही खर्चा खर्चा, प्लस इसमें और भी खर्चा हुआ कितना, ट्वेल्व थाउजेंड, ये भी खर्चा हो गया, सो इसको भी ऐड कर देंगे, तो इसमें तो हो गया ट्वेंटी फोर थाउजेंड। अब जो हमने यूनिट्स इंट्रोड्यूस की थी एंड कंप्लीट भी हुई है, वो कितनी यूनिट्स थी, सिक्स थाउजेंड, उस पर खर्चा कितना हो गया आपका, that is one lakh sixty five thousand. बस इसको टोटल कर देंगे, which comes to amounting rupees one lakh eighty nine thousand. बस अब फाइनल आ गया आपका क्या प्रोसेस अकाउंट। देखिए अब तो ईजी है आपका, ओपनिंग डब्ल्यू आई पी कितनी यूनिट्स आपकी टू थाउजेंड, इस पर आपको ऊपर, ऊपर खर्चा कितना दिखा था आपको ट्वेल्व थाउजेंड का, ठीक है। इंट्रोड्यूस कितनी की यूनिट्स एट थाउज़ेंड की थी, ठीक है। तो मटेरियल पे देखिए कितना खर्चा हो चुका था, वन लाख। लेबर पे कितना हो गया था, seventy eight thousand, and overheads पे थर्टी नाइन थाउजेंड। तो ये टोटल हो गया आपका टेन थाउजेंड, ठीक है। ये हो जाएगा आपका that is two lakh twenty nine thousand, ठीक है। अब output transfer to next process, इसमें हम एक ही प्रोसेस अकाउंट बनाएंगे, याद रखना, बिकॉज अब इतना बड़ा क्वेश्चन तो अब हो नहीं सकता। फिर बनाएंगे हम क्लोजिंग वर्क इन प्रोग्रेस। तो देखिए क्लोजिंग तो कितना हो गया टू थाउजेंड, टोटल कितना बना था यहाँ पर टेन थाउजेंड, तो कितनी यूनिट्स में ट्रांसफर कर रहे हैं दैट इज़ एट थाउजेंड। और इसका खर्चा कितना है देखिए, टोटल कॉस्ट ऑफ आउटपुट हमने निकाल लिया that is one lakh eighteen thousand, ठीक है। एंड क्लोजिंग भी कितना था दैट इज़ फोर्टी थाउजेंड। बस ये टैली होगा आपका। तो ये था आपका first question on equivalent production. तो जैसे मैंने आपको बताया था काफ़ी डिफिकल्ट है, थोड़ा ट्रिकी है, आपको स्टेप बाय स्टेप आपको बहुत ध्यान से देखना पड़ेगा कि आपको किस स्टेप में कैसे क्या फिगर लिखनी है, ठीक है। तो इसके ये तो आपका बेसिक क्वेश्चन है, अभी तो मैंने आपका कुछ like normal loss, abnormal gain, abnormal loss का कोई इफेक्ट नहीं लिया, तो वो तो हम चलो नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में करेंगे। तो तब तक आप ये क्वेश्चन को अच्छे से प्रैक्टिस करिए। Thank you.